हेलो एब्रीवरन वेलकम बैक टू माई चैनल कैसे हैं आप सब लोग आई होब सब अच्छे उंगर मैं भी अच्छे हूं तो आज मैं दई बड़ा की रेस्पी शेयर कर रही हूं आप सभी के साथ तो मुझे कॉमेंट भी आ रहे थे के तो आप दई बड़ा की रेस्पी बनाती हूं बहुत तरीके से लोग बनाते हैं लेकिन मैं अपना तरीका शेयर कर दिया आप लोगों बहुत ही पसंद आएगा तो अगर पसंद ना आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो गाइज यहां पर मैं बना रही हूं मुझ ओड़ और मुझदार के बड़े तो यह मैंने दोनों दाल लिए आधी आधी लिए दोनों एक भी ले सकते हो चाहें ओड़ चाहें मुझ बहुत अट्रेस्टी बनते हैं लेकिन मैंने दोनों लिए के बाद ही करती है न और दा तो कोई हरे कोई नहीं बनाता है इसलिए में मुंख दाल भी डाल दी है यह दुली वी दाल है तो यहां पर मैं बना रही हूं चटनी तो चटनी के लिए मैंने धनिया लिया पोधीना लिया और मैंने अच्छे से दोके साफ कर लिया है दोनों को और हरी मेरस लिया नेवू तो यह दाल थी ना रात को मैंने भिगो दी थी आप ओवर नाइटी भिगो येगा क्योंकि ज्यादा इसको सोक करते तभी अच्छा बनता है तो इसको मैं मिक्सर में पीस लेती हूं दाल पीस लिए मैंने और देख सकते हो कितनी अच्छी पीस लिए मैंने पिस गई है तो यहां पर मैं बना ले थी हूं चटनी तो यह मैंने पोदीना धनिया को अच्छे साफ करके रखे लिया था और हरी मिर्ची भी डालना इसमें तो मैं चटनी इससे हम लोग चटनी दोनों बनाओंगी में मीठी बनाओंगी सोट और यह चटनी हरी भी बनाओंगी दोनों चटनी बनाएंगे बड़े के लिए जरूरी है दोनों चटनी बनाना मीठी चटनी की लिंक के नीचे दे रखिया तो आप चेक कर सकते हो और बना सकते हो अगर आपके पास ना यह तो हरा अधनियकी बणा सकते हो इतना के नीवू डाल दीती हूं नीवू से बहुत अच्छी टेस्टी चटनी बनती है तो यहां नीबु डाल दिया मेंने अगर आपके पास नीबु नहीं है तो आप में owner यह पानी नहीं सब्सक्राइब करेंगे देख सकते हो चथनी कितनी अच्छी क्रीब बन के तयार है दिखने में इतनी अच्छी लगरिए तो खाने में कितनी टेस्टी होगी तो यह दाल है तो इसमें में नमक डाल लेती हूं और नमक डाल के फिर इसको में फेटूंगी यह जीरा है जीरा जरूर डाल येगा इससे बहुत अच्छा फिलेवर आता है जीरा से तो इसको में अच्छे से फेट लेती हूं दाल को फेट रहते हैं तो यह टाइट नहीं रहेंगे बहुत ही इसको मैं अच्छे से फेंट लूँगे मैं जब जितने ज्यादा फेंटेंगे उतना यह अच्छा बनता है यह दई बड़े मैं तो यह सकते हैं न इस तरीक से हमारी यह तरीके से बैसे करना है कि दाल बिल्कुल तयार है हमारी तो अभी मैं बड़े बनाना शुरू करती हूं तो आप कभी भी इनको बना सकते हैं कोई तो वहार हो तो हम नहीं यह कभी मन करें आपका छूट्टियां चल लएंगे बच्चे घर में कभी भी बनाती रहती हूं मैं तो तो यहां पर मैं तो आप अपने तरीख से बना सकते हो चोटे बड़े यह पर मैंने ऐसे बनाएं तो यह थमीरा बन्के तैयार है निकाल लेती हुँ और यह पानी थो गुणुना पानी थे नाहीं कि भानी नहीं है तो मैं पाणी में डाल देती हूं मैं दो जतने मुझे ज़रूरत है उतना और बनाकर तो उसको सकते हो क्रुपते हैं पानी डाल सकते हो कितनी अच्छे बने तो यह सारे मैं बना के तयार कर लिया और यह ग्रीन चटनी यह दई दई को मैंने अच्छे से फेट लिया और यह सॉंट जो मीठी चटनी भी कहते हैं इमिली की तो कितनी अच्छे लग रही है ना यहां पर तो यह बड़े पानी में से में को निकाल लूँगी और हास से थोड़ा सा इसको निचोड़ना है और नि यहां पर रख लीए मैंने स्पेंट ढल दिया है दही दही अपना जतना चाहूं तना डालो जो भी चीज ज़्यादा कम आप अपने साब से कर सकते हो तो दही बढ़ा है तो थोड़ा दही जादा डाला है मैंने बहुत ही अच्छे बनते हैं बहुत ही टेस्टी बनते हैं आप कभी भी बना सकते हो अभी रमजान आया रहे हैं तो उसमें भी आप लोग बना के खा सकते हो कभी बना सकते हो नहीं कि अप्लांति है में इसका च 화णी मेरा जिर किवेपा लूम आधा कोईभ Kinan है इसका तो यहां पर मैं डाला नमक काला नमक डालो, सपेड नमक डालो, भुना हुआ जीरा डालो, बस वोई मसाले जाते हैं इसमें, पहले से चटनियों में और मीठी चटनियों में सारे मसाले हैं इसमें, और ये लाल मरचिका पाउडर डाल दिया हैं, आप तीक अपने हसाब से खा सकते हो, तो ये पर भुना ह तो बनके तयार है आज आज आई आप लोग भी खाली जिए दई बड़ा कभी भी बनाईए फिर भी मिलती है अच्छे से वीडियो के साथ तो अपना और अपनों का ध्यान रखिए